हेलो एवरीवन, आज है 8 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं सुजलॉन के बारे में। एक बड़ी तेजी पिछले कुछ टाइम में यहाँ पर बनी है। पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन कह लो, एक लगातार तेजी यहाँ पर आई ज़रूर है। थर्टी सेवन रुपीज़ से लगातार ये भागा है, फोर्टी टू रुपीज़ पे जा चुका है और पिछले एक साल में अगर आप देखोगे तो ये अभी उसी लेवल पर है जहां से ये इससे पहले गिरा था। तो डेफिनेटली यहां से अगर आज के दिन अगर आज के दिन अगर ये इसी लेवल के आसपास टिक जाता है या फिर इससे ऊपर की तरफ जाता है तो एक ब्रेकआउट का साइन डेफिनेटली यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो सुजलॉन पिछले एक साल में अंधा पैसा बना कर दिया है, तीन सौ सत्रह परसेंट का ग्रोथ है और अभी ये अब तक के सबसे हाईएस्ट लेवल पर ये बैठ चुका है। मतलब कि पिछले पाँच साल के सबसे हाईएस्ट लेवल कह लो कि वहां पर ये बैठ चुका है। ये जिस लेवल पे बैठा है, आज से पहले ये वाला जो लेवल था वो इसने छुआ था आज से करीब 2010 में, तकरीबन 2010 में, 2011 में सॉरी, ये इस लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा था। उससे पहले ये नहीं गया था, ये उससे पहले ये नहीं गया था, उससे पहले ये काफ़ी हाई प्राइस पे था। उसके बाद इसने कभी वो लेवल छुआ नहीं है। 2011 के बाद पहली बार ऐसा है कि ये चालीस रुपए के ऊपर निकला है और ये एक अच्छी बात है। लेकिन अच्छी बात ये भी है कि फंडामेंटली चीज़ें इंप्रूव हुई है, जिसके चलते इसने तेज़ी दिखाई है। पिछले एक हफ्ते में अगर आप देखो तो लगातार बड़े-बड़े ऑर्डर्स के खबर आ रहे हैं। अभी तीन दिन पहले ही खबर थी कि भैया इनको तकरीबन दो सौ पच्चीस मेगावाट का ऑर्डर मिला है एवर रिन्यू एनर्जी की तरफ से, जो कि अच्छी बात है। इससे पहले भी खबर थी तीन सौ मेगावाट का प्रोजेक्ट था, इससे पहले सौ मेगावाट का था, इससे पहले दो सौ मेगावाट का था। उससे पहले इन्होंने आरईसी के साथ पार्टनर किया था अपने कैपिटल को लेकर कि भैया जो फाइनेंसिंग वगैरह है वो उनसे मिल जाएगी, क्योंकि देखो कई सारे बड़े प्रोजेक्ट में इन्होंने बिड करी है और वो प्रोजेक्ट इनको मिले भी है। अब जाहिर सी बात है प्रोजेक्ट मिलने का मतलब ये नहीं होता कि इनको पैसा भी मिल जाता है। प्रोजेक्ट जब कंप्लीट करते हैं तब पैसा मिलता है। तो भैया प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के लिए उनको पैसा चाहिए होता है, तो वो पैसों की जो फाइनेंसिंग होती है, कैपिटल रिक्वायर होता है, उसके लिए इन्होंने आरईसी के साथ पार्टनर भी करा है। तो कई सारे प्रोजेक्ट इनको मिले हैं पिछले कुछ टाइम में, पिछले महीने में ही देखो तो भाई साहब बहुत सारे प्रोजेक्ट मिले हैं इनको, ये अच्छी बात है ये। और ये और यही वजह है कि ऐसी खबरों के चलते जो ये शेयर लगातार अब तक गिर रहा था, उसने पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन में एक तेजी वाला रवैया अपनाया जरूर है, गिरावट यहां पर रुकी जरूर है। यहां पर अगर आप सुजलॉन को लेकर देखोगे तो सुजलॉन का जो पी रेशो वो डेफिनेटली महंगा है, इक्यानवे का पी है इसका।
सेक्टर पी इसका 54 का है। तो महंगे वैल्यूएशन के ऊपर तो डेफिनेटली ये बैठा हुआ है, क्योंकि देखो इसको ये प्रीमियम वैल्यूएशन दिया जा रहा है, ये अज्यूम करके कि कंपनी अब डेट फ्री हो चुकी है, ऑलमोस्ट डेट फ्री हो चुकी है। कंपनी के पास और थोड़ा सा एडिशनल पैसा भी है वर्किंग कैपिटल वगैरह के लिए। तो कहीं ना कहीं पहले क्वार्टर में क्या था कि इनके जो फिनेंशियल्स अगर आप देखोगे तो वो उतने बेटर नहीं हुआ करते, क्योंकि भैया इनका कर्जे में पैसा ज़्यादा जाता था। अगर आप देखो 2021 तक के तो 22 करोड़ का लॉस था, फिर 10 करोड़ का लॉस हो गया, फिर एक, एक क्वार्टर में प्रॉफिट कमाया, बाद में वापस से लॉस कर गया। लेकिन पिछले एक साल से एटलीस्ट यहाँ पर स्टेबिलिटी ज़रूर आई है, जब से इन्होंने अपने डेट को री, अ, कहते हैं कि, अ, रीस्ट्रक्चर किया है, तब से एक स्टेबिलिटी ज़रूर आई है। और डेट को पहले री, पहले यहाँ पर डेट को इन्होंने रीस्ट्रक्चर किया, उसके बाद क्या किया, पैसा रेस करा। पैसा रेस करने के बाद वो पैसों से अपने डेट को चुका दिया। तो ये एक बड़ी चीज़ है। तो यहाँ पर से आने वाले टाइम में ये अज्यूम करा जा रहा है कि अब इनका जो बहुत बड़ा पैसा लोन की किश्तें में चुकाने में जो ज-, जो जा रहा था, अब वो नहीं जाएगा, अब वो इनके नंबर्स में दिखेगा। और पिछले कुछ टाइम में जिस तरीके से बड़े ऑर्डर्स इनको मिले हैं, कहीं ना कहीं वो नंबर्स में रिफ्लेक्ट होंगे आने वाले टाइम में, और उम्मीद करते हैं कि ऐसा हो। जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में देखा जाए तो अभी भी शेयर होल्डिंग पैटर्न इनका प्रमोटर का 13.29% का है। बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन ने डेफिनेटली एंट्री करी है यहाँ पर, जो कि बड़ी बात है। हालांकि सितंबर क्वार्टर का शेयर होल्डिंग पैटर्न ज़रूर है, दिसंबर का देखना होगा, क्योंकि दिसंबर में अगर हम देखें तो भैया बिकवाली भी आई है, बीच में बिकवाली भी आई है। नवंबर महीने में म्यूचुअल फंड्स की तरफ से बड़ी बिकवाली देखने को मिली थी। दिसंबर का अभी तक अपडेट नहीं आया है, देखते हैं कि जब पूरा क्वार्टरली अपडेट आएगा तो कौन खरीद रहा था, कौन सा इंस्टीट्यूशन बेच रहा था, कौन खरीद रहा था, वो देखना यहाँ पर इंटरेस्टिंग होगा। और जब वो आएगा उसके बारे में भी हम बात करेंगे। यहाँ पर वॉल्यूम का भी बड़ा गेम चला है। आज अगर आप देखो तो 8.5 करोड़ के आसपास के यहाँ पर शेयर जो है वो ट्रेड होते नजर आए, तो बड़ी क्वांटिटी में शेयर्स की ट्रेडिंग भी हो रही है। और अभी ये जिस लेवल पर है, अगर आज दिन भर ये इसी लेवल के आसपास टिक गया तो डेफिनेटली एक ब्रेकआउट वाला फॉर्मेशन तो यहाँ पर बन ही रहा है। ऑल टाइम हाई, मतलब पिछले 10-12 साल के हाईएस्ट लेवल पे मैं कह, मैं कह दूँ कि देखने को मिल ज़रूर रहा है ये। और जहाँ तक बात करें according to money control user, तो 100% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, बेचने के बाद कोई नहीं कर रहा है। और देखिए मार्केट अच्छे मूड में भी है, हालांकि आज मार्केट का मूड बहुत ज़्यादा ख़राब है, आज गिरावट देखने को मिली है, लेकिन सुजलॉन के शेयर में तकरीबन 5% की तेज़ी ज़रूर आई है। डिविडेंड की बात करें तो भाई साहब वो पे नहीं कर रहे हैं और मुझे लगता नहीं कि वो पे करेगा, शायद 2025 से पे करना स्टार्ट करे, लेकिन अभी तो वो नहीं करेगा। इस साल भी शायद मुझे नहीं लगता कि वो डिविडेंड पे करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जो पैसा ये कमाएंगे मुझे तो ये वो कंपनी अपने वर्किंग कैपिटल में इसको इस्तेमाल करेगी। और एक अच्छी बात भी है, ठीक है, जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए डिविडेंड पे करने को लेकर। और जहाँ तक नंबर्स देखें तो एक बड़ी तेज़ी ज़रूर आई, बाद में डिक्लाइन अभी चल रहा है, लेकिन अगेन मैं कह दूँ रेवेन्यू वाइज अभी कंपनी जो है उनका मेन फोकस रेवेन्यू नहीं है, कंपनी का जो मेन फोकस है वो प्रॉफिट है। कंपनी प्रॉफिटेबिलिटी की तरफ ज़्यादा आगे बढ़ रही है और यही वजह है कि कंपनी अभी स्टेबिलिटी यहाँ पर देखने को मिल रही है।
और अगर इसी तरीके से आगे धीरे धीरे बढ़ते रहे तो चीज़ें बेहतर होगी। और देखिए गवर्नमेंट भी जो है वो कहीं ना कहीं ग्रीन एनर्जी की तरफ ज़्यादा अट्रैक्टिव है गवर्नमेंट भी, और जो कंपनियां काम करती है उसको कम, उसको गवर्नमेंट की तरफ से भी फ़ायदा मिलता है। तो जितने ज़्यादा लोग आएंगे उतना ज़्यादा फ़ायदा इसका भी है। और जहाँ तक बात करें सुजलॉन की, मैं यही कहूँगा कि अगर आपके पास, देखो मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि अगर आपके पास है तो लॉन्ग टर्म के लिए रखो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आपका बहुत लॉन्ग टर्म का विजन है तो ये ट्रिपल डिजिट में भी जाएगा, कोई शक की बात नहीं है उसमें। वेरी लॉन्ग टर्म, तीन चार साल पाँच साल की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो ये ट्रिपल डिजिट में भी जाएगा। लेकिन शॉर्ट टर्म में यहाँ पर डेफिनेटली ये ऐसे फॉर्मेशन ज़रूर आएंगे कि हर एक बड़ी रफ्तार के बाद बीच बीच में करेक्शन बनेंगे। और यही वजह है कि मैं हमेशा कहता हूँ कि Buy on Dips के नज़रिया यहाँ पर होना चाहिए, जब भी गिरावट आए खरीदारी के मौके यहाँ पर बनेंगे। इससे पहले भी मैंने कहा था कि मुझे बत्तीस से पैंतीस रुपये वाला लेवल अच्छा लगता है यहाँ पर, और ये एक्चुअली में देखा जाए तो वहाँ पर इंट्राडे में गया भी था, इंट्राडे में ये उस लेवल के आसपास गया भी था, मौके बने भी थे, बाद में वहाँ से एक अच्छी खासी रफ्तार पकड़ ली इसने, और अब लगता नहीं कि शायद वो वहाँ पर जाएगा, एटलीस्ट बत्तीस का लेवल तो कभी नहीं छुएगा। लेकिन हो सकता है कि शायद मार्केट में जो जनवरी महीना जो होता है वो जनरली मार्केट के लिए थोड़ा सा प्रेशर वाला होता है, मार्केट में गिरावट आती है जनवरी महीने में, ठीक है, ये हिस्ट्री रही है कि जनवरी महीने में मार्केट करेक्शन दिखाता है। और ऐसे में अगर सुजलॉन में भी एक प्रॉफिट टेकिंग कह लो, करेक्शन कह लो, अगर वो देखने को मिलता है तो लोअर लेवल पर बाइंग के मौके आपको यहाँ पर ढूंढने चाहिए। आज भी अगर आप देखो तो भाई साहब बाजार में गिरावट है, सेंसेक्स तकरीबन तीन सौ अस्सी अंक गिर चुका है यहाँ पर, लेकिन कंपनियों में तेज़ी है, सुजलॉन में तेज़ी है, और कुछ ऐसी सरप्राइजिंग कंपनी है जो अभी भैया कई सारे ट्विटर पे जिसकी चर्चा हो रही है, जिसकी वजह से तेज़ी है, काफ़ी लोग रिकमेंड कर रहे हैं, जैसे कि हाथवे में आज तेज़ी देखने को मिल गई, ट्राइडेंट ने ब्रेकआउट दिखाया जिसकी वजह से तेज़ी आई, Reliance power I don't know कि क्यों, लेकिन वहाँ पर भी तेज़ी चल रही है। तो ये चीज़ें हो रही है यहाँ पर, छोटी कंपनियाँ जो है वहाँ पर तेज़ी देखने को मिल रही है, बड़ी कंपनियाँ कह लो वहाँ पर अभी शॉर्ट टर्म के लिए प्रॉफिट टेकिंग ज़रूर आ रही है। और जनवरी महीना डेफिनेटली वो एक ऐसा महीना है जहाँ पर आपको थोड़े बहुत करेक्शन देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर सुजलॉन देखो, मैं अगेन कहूँगा कि लॉन्ग टर्म का नज़रिया है तब तो कोई सोचने वाली बात है नहीं, लॉन्ग टर्म के लिए आप इसको कैरी कर सकते हो, लेकिन शॉर्ट टर्म में जब भी गिरावट आएगी Buy on Dips के मौके ढूंढने चाहिए। लेकिन हाँ, इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स हर बार देखने रहेंगे कि कैसे आते हैं। अगर एक क्वार्टर भी ख़राब आ गया इनका बीच में तो समझ लीजिएगा कि एक बड़े डिप के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। लेकिन उम्मीद करते हैं कि चीज़ें बेहतर हो और रिन्यूएबल एनर्जी से जुड़ी हुई कंपनी है, गवर्नमेंट का भी अच्छा सपोर्ट मिल रहा है इस सेक्टर को, तो इसका एक बेनिफिशियरी ये ज़रूर बन सकता है। तो सुजलॉन अगर आपके पास है होल्ड करो लॉन्ग टर्म के लिए। और जहाँ तक बात आती है फ्रेश बाइंग की, Buy on Dips के मौके आपको यहाँ पर ढूंढने चाहिए, यही मेरा मानना है। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Suzlon Energy के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.